नमस्कार दोस्तों दोस्तों dil ki bimari यानी कि heart disease आपके दिल को प्रभावित करने वाली कई स्थितियों के बारे में बताता है। दिल की बीमारी के अंतर्गत आने वाले रोगों में रक्तवाहिका रोग जैसे कि कोरोनरी धमनी रोग, दिल के धड़कने में होने वाली समस्या यानी कि एरिथमियाज और जन्म से ही होने वाले हृदय दोष यानी कि कंजेनाइटल हार्ट डिफेक्ट वगैरह आते हैं। हृदय रोग को चिकित्सकीय भाषा में अक्सर कार्डियोवैस्कुलर रोग कहा जाता है। कार्डियोवैस्कुलर रोग आमतौर पर उन स्थिति को संदर्भित करता है जिनमें रक्त वाहिकाओं के संकुचित या अवरुद्ध होने की वजह से दिल का दौरा, एंजाइना या स्ट्रोक आने का खतरा रहता है। दिल की अन्य स्थितियों में आपके दिल की मांसपेशियों, वाल्व या दिल के धड़कनों का प्रभावित होना भी दिल के रोग का एक रूप माना जाता है। स्वस्थ जीवन शैली को अपनाकर कई प्रकार के दिल के रोगों को रोका जा सकता है या ठीक किया जा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम जानेंगे कि दिल के रोग के कितने प्रकार होते हैं, यानी कि दिल के रोग कौन-कौन से होते हैं। तो उनमें है हार्ट अटैक, दिल की विफलता यानी कि हार्ट फेलियर, एंजाइना, कोरोनरी धमनी की बीमारी, अनियमित दिल की धड़कन, एथेरोस्क्लेरोसिस, हृदय वाल्व रोग यानी कि हार्ट वाल्व डिजीज़, दिल में छेद यानी कि एक जन्मजात दिल का रोग, rheumatic heart disease, peripheral artery disease यानी कि बाहरी धमनी की बीमारी, कार्डियोमायोपैथी और सेरेब्रोवैस्कुलर डिजीज़। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि दिल के रोग के क्या-क्या लक्षण और संकेत होते हैं। तो दोस्तों दिल के सभी रोगों में एक या एक से अधिक समान लक्षण होते हैं, जैसे कि छाती में भारीपन, दबाव, असुविधा या दर्द होना, ऊपरी शरीर में बार-बार दर्द होना जैसे कि हाथों, जबड़े, गर्दन, पीठ या पेट के ऊपरी भाग में, थकान और कमजोरी होना, सांस फूलना, धड़कन में तेजी से वृद्धि होना या अनियमित धड़कन होना, चक्कर आना, पसीना आना और मतली होना, सूजन होना, चिंता होना, खांसी आना या फिर दर्द, जलन और परिपूर्णता महसूस होना। यदि दिल के रोगों के ये लक्षण ठीक नहीं होते और जीभ के नीचे नाइट्रोग्लिसरीन रखने के बाद भी नहीं जाते हैं तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श करें। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि दिल की बीमारी यानी कि दिल के रोग होने के क्या-क्या कारण होते हैं। तो दोस्तों दिल के रोग के कारण उसके प्रकार पर निर्भर करते हैं। जैसे कि बात की जाए कार्डियोवैस्कुलर रोग की, तो कार्डियोवैस्कुलर रोग विभिन्न दिल या फिर रक्त वाहिकाओं की समस्याओं के लिए उपयोग किया जा सकता है, लेकिन अक्सर इसका प्रयोग एथेरोस्क्लेरोसिस द्वारा आपके दिल या रक्त वाहिकाओं को हुए नुकसान के लिए किया जाता है। कार्डियोवास्कुलर रोग होने के कारणों की बात करें तो उसमें है एक अस्वस्थ आहार, व्यायाम न करना, अधिक वजन होना या फिर धूम्रपान करना। उसके बाद दोस्तों बात की जाए अनियमित दिल की धड़कन की, तो अनियमित दिल की धड़कन क्यों होती है? तो इसके कारणों में है जन्मजात दिल का दोष, कोरोनरी धमनी रोग, हाई ब्लड प्रेशर, शुगर, धूम्रपान करना, शराब या कैफीन का अत्यधिक उपयोग करना, दवाओं का दुरुपयोग करना, तनाव होना, केमिस्ट पर मिलने वाली दवाएं और हर्बल उपचार के कारण या फिर हृदय वाल्व रोग के कारण।
उसके बाद दोस्तों बात की जाए जन्मजात हृदय दोष की, तो जन्मजात हृदय संबंधी दोष आमतौर पर तब विकसित होते हैं जब बच्चा गर्भ में होता है और उसका दिल विकसित होता है, या गर्भधारण के एक महीने के बाद और जब रक्त का प्रवाह बदलता है। कुछ चिकित्सा समस्याएं, दवाएं और आनुवंशिक कारक ऐसे दोष पैदा करने में एक अहम भूमिका निभा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात की जाए कार्डियोमायोपैथी की, तो कार्डियोमायोपैथी यानी कि दिल की मांसपेशियों का मोटा होना या बढ़ना, इसके भी जो कारण है ये इसके प्रकार पर निर्भर करते हैं। जैसे कि बात की जाए डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी की, तो इसका कारण अभी तक अज्ञात है। ये दिल के दौरे, इन्फेक्शन, विषाक्त पदार्थ और कुछ दवाओं के कारण हो सकता है और ये आनुवंशिक भी हो सकता है। उसके बाद बात की जाए हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी की, तो ये प्रकार आमतौर पर आनुवंशिक होता है, लेकिन ये हाई ब्लड प्रेशर या उम्र बढ़ने की वजह से समय के साथ भी हो सकता है। और उसके बाद बात की जाए रेस्ट्रिक्टिव कार्डियोमायोपैथी की, तो ये प्रकार बिना किसी ज्ञात कारण के हो सकता है या संयोजी ऊतक संबंधी विकार, शरीर में अत्यधिक आयरन का निर्माण, असामान्य प्रोटीन का निर्माण या कुछ कैंसर के उपचार से भी हो सकता है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए दिल के इन्फेक्शन की, तो दिल का इन्फेक्शन जैसे कि एंडोकार्डाइटिस तब होता है जब एक इन्फेक्शन करने वाला पदार्थ, चाहे वो जीवाणु हो, वायरस हो या रासायनिक पदार्थ हो, वो आपके दिल तक पहुंच जाता है। और उसके बाद बात की जाए हृदय वाल्व रोग की, तो आपके दिल के वाल्व के नुकसान कई कारण से होते हैं। आपको ये जन्म से भी हो सकता है या फिर किसी स्थिति की वजह से भी हो सकता है, जैसे कि रोमेटिक फीवर, इन्फेक्शन यानी कि संक्रामक एंडोकार्डाइटिस या फिर कनेक्टिव टिश्यू का विकार। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि दिल के रोग होने के जोखिम कारक क्या है, यानी कि ऐसे कौन से कारक हैं जिनसे दिल के रोग होने का जो खतरा है वो बढ़ जाता है। तो सबसे पहले बात की जाए उम्र की, तो उम्र के साथ धमनियों के संकुचित होने का खतरा बढ़ जाता है और दिल की मांसपेशियां कमज़ोर होती हैं। लिंग की बात की जाए तो पुरुष आमतौर पर दिल के रोग के अधिक जोखिम पर होते हैं, हालांकि रजोनिवृत्ति के बाद महिलाओं का जोखिम बढ़ जाता है। उसके बाद बात की जाए पारिवारिक इतिहास की, तो दिल के रोग का पारिवारिक इतिहास कोरोनरी धमनी की बीमारी का खतरा बढ़ाता है, खासकर यदि माता-पिता को एक कम उम्र में हुआ हो। धूम्रपान की बात की जाए तो निकोटीन आपकी रक्त वाहिकाओं को संकुचित कर देता है और कार्बन मोनोऑक्साइड उनकी आंतरिक परत को नुकसान पहुंचा सकता है, जो उन्हें एथेरोस्क्लेरोसिस के प्रति अधिक संवेदनशील बनाता है। धूम्रपान करने वालों में हार्ट अटैक अधिक आम है। आहार की बात की जाए तो अगर आपकी डाइट में फैट, नमक, चीनी और कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है तो दिल के रोग होने का खतरा बढ़ जाता है। उसके बाद बात की जाए हाई ब्लड प्रेशर की, तो अनियंत्रित हाई ब्लड प्रेशर से आपकी धमनियां सख्त और मोटी हो सकती है, जिससे कि वाहिकाएं संकुचित होती हैं। हाई कोलेस्ट्रॉल की बात करें तो रक्त में कोलेस्ट्रॉल के उच्च स्तर से एथेरोस्क्लेरोसिस का खतरा बढ़ सकता है। शुगर की बात करें तो शुगर से दिल के रोग का खतरा बढ़ जाता है।
मोटापे की बात करें तो ज़्यादा वजन से आमतौर पर अन्य जोखिम कारकों की स्थिति बिगड़ जाती है। तनाव की बात की जाए तो तनाव आपकी धमनियों को नुकसान पहुंचा सकता है और दिल के रोग के अन्य जोखिम वाले कारकों को खराब करता है। और बात की जाए स्वच्छता न रखने की तो नियमित रूप से हाथ न धोने और अन्य अस्वच्छ आदतों से वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं, जिससे दिल के इन्फेक्शन का खतरा बढ़ सकता है, खासकर यदि आपको पहले से ही अंतर्निहित दिल की कोई बीमारी है। खराब दंत स्वास्थ्य से भी दिल के रोग हो सकते हैं। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि दिल के रोग होने से कैसे रोका जा सकता है। तो दोस्तों कुछ प्रकार के दिल के रोगों को रोका नहीं जा सकता, हालांकि आप कई अन्य प्रकार के दिल के रोगों को जीवन शैली में परिवर्तन से रोक सकते हैं, जिससे कि आपके दिल के रोग में सुधार हो सकता है। जैसे कि धूम्रपान छोड़ें, अन्य स्वास्थ्य स्थितियों को नियंत्रित करें जैसे कि हाई बीपी, हाई कोलेस्ट्रॉल और शुगर। सप्ताह के अधिकांश दिनों में कम से कम 30 मिनट का व्यायाम करें। व्यायाम न पसंद हो तो योग और ध्यान कर सकते हैं। ऐसा आहार लें जिसमें कि नमक और फैट कम हो। साथ ही साथ दोस्तों स्वस्थ वजन बनाए रखें, तनाव कम करें और उसका प्रबंधन करें और साथ ही साथ स्वच्छता का ध्यान रखें। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि दिल के रोगों का निदान कैसे किया जाता है। तो दोस्तों दिल के रोग का पता लगाने के लिए जिन परीक्षणों की आवश्यकता होगी वो निर्भर करता है कि आपके चिकित्सक क्या सोचते हैं। आपके चिकित्सक एक शारीरिक जांच करेंगे और कोई भी परीक्षण करने से पहले आपके व्यक्तिगत और पारिवारिक चिकित्सा इतिहास के बारे में पूछेंगे। रक्त परीक्षण और छाती के एक्सरे के अलावा दिल के रोग के निदान के लिए कुछ और भी परीक्षण किए जाते हैं, जैसे कि बात की जाए इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम की यानी कि ईसीजी की, तो ईसीजी विद्युत संकेतों को रिकॉर्ड करता है और आपके चिकित्सक को आपके दिल की लय और संरचना में अनियमितता का पता लगाने में मदद करता है। आपका ईसीजी आराम करते समय या व्यायाम करते समय किया जा सकता है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए हॉल्टर मॉनिटरिंग की, तो हॉल्टर मॉनिटर एक उपकरण होता है जिसे आप लगातार ईसीजी रिकॉर्ड करने के लिए पहनते हैं और आमतौर पर 24 से बहत्तर घंटे तक। हॉल्टर मॉनिटरिंग का उपयोग दिल की लय की अनियमितताओं का पता लगाने के लिए किया जाता है जो नियमित ईसीजी परीक्षा के दौरान पता नहीं चलते हैं। उसके बाद बात की जाए इकोकार्डियोग्राम की, तो ये परीक्षण आपकी छाती का अल्ट्रासाउंड करता है और आपके दिल की संरचना और कार्य के विस्तृत चित्र दिखाता है। स्ट्रेस टेस्ट की बात की जाए तो इस प्रकार के परीक्षण में दिल की गति व्यायाम या दवा से बढ़ाई जाती है और परीक्षण किए जाते ये देखने के लिए आप, आपका जो दिल है वो कैसी प्रतिक्रिया देता है। और उसके बाद दोस्तों बात की जाए कार्डियक कैथेटराइजेशन की, तो इस परीक्षण में एक छोटी सी ट्यूब आपके पैर या बांह की नस या धमनी में डाली जाती है और फिर इस छोटी ट्यूब में एक लंबी लचीली ट्यूब यानी कि गाइड कैथेटर डाली जाती है। मॉनिटर पर एक्सरे की छवियों की सहायता से आपके डॉक्टर उस धमनी में गाइड कैथेटर को आगे करते जाते हैं जब तक कि वो आपके दिल तक नहीं पहुंच जाती। और बात की जाए कार्डियक सिटी स्कैन की, तो ये परीक्षण अक्सर दिल की समस्याओं की जांच करने के लिए किया जाता है। कार्डियक सिटी स्कैन में मशीन के अंदर की एक्सरे ट्यूब आपके शरीर के चारों ओर घूमती है और आपके दिल और छाती की छवियों को एकत्रित करती है।
और उसके बाद दोस्तों बात की जाए कार्डियक एमआरआई की, तो इस परीक्षण में आप एक मेज़ पर एक लंबी ट्यूब की तरह की मशीन पर लेटते हैं जो एक चुंबकीय क्षेत्र बनाती है। आपके चिकित्सक को आपके दिल का मूल्यांकन करने में मदद करने के लिए ये चुंबकीय क्षेत्र चित्रों का उत्पादन करता है। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि दिल की बीमारी का इलाज यानी कि ट्रीटमेंट कैसे होता है। तो दोस्तों दिल के रोग का उपचार उसकी स्थिति पर निर्भर करता है। उदाहरण के लिए यदि आपको दिल का इन्फेक्शन है तो आपको संभवतः एंटीबायोटिक्स दिए जाएंगे। सामान्य तौर पर दिल के रोग के लिए अलग-अलग उपचार किए जाते हैं। जैसे सबसे पहले बात की जाए जीवन शैली में परिवर्तन की, तो जीवन शैली में परिवर्तन में कम वसा वाला खाना लेना, कम सोडियम वाला आहार खाना, सप्ताह के अधिकांश दिनों में कम से कम 30 मिनट का मध्यम व्यायाम करना, धूम्रपान छोड़ना और शराब का सेवन सीमित करना शामिल है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए दवाओं की, तो अगर जीवन शैली में परिवर्तन पर्याप्त नहीं है तो आपके चिकित्सक दिल के रोग को नियंत्रित करने के लिए दवाएं लिख सकते हैं और दवा का जो प्रकार है वो दिल के रोग के प्रकार पर निर्भर करेगा। और बात की जाए चिकित्सा प्रक्रिया या सर्जरी की, तो अगर दवाएं पर्याप्त नहीं है तो संभव है कि आपके डॉक्टर विशिष्ट प्रक्रियाओं या सर्जरी करने की सलाह दें। प्रक्रिया का जो प्रकार है वो दिल के रोग के प्रकार और आपके दिल की क्षति पर निर्भर करेगा। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि दिल की बीमारी यानी कि दिल के रोगों की क्या-क्या जटिलता या क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। तो सबसे पहला नुकसान होता है या जटिलता होती है दिल की विफलता। दोस्तों दिल के रोग की सबसे आम जटिलताओं में से एक दिल की विफलता है, जो तब होती है जब आपका दिल आपके शरीर की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए पर्याप्त रक्त पंप नहीं कर पाता है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए दिल के दौरे की, तो एक खून का थक्का जो रक्त वाहिका में रक्त के प्रवाह को अवरुद्ध करता है उससे दिल का दौरा पड़ सकता है। स्ट्रोक की बात की जाए तो दिल के रोगों के जोखिम कारक स्ट्रोक भी कर सकते हैं, जो तब होता है जब आपके दिमाग की धमनियां संकुचित या अवरुद्ध हो जाती है और जिससे बहुत कम खून आपके दिमाग तक पहुंचता है। और बात की जाए एन्यूरिज्म की, तो एन्यूरिज्म एक गंभीर जटिलता है जो कि आपके शरीर में कहीं भी हो सकती है और इसमें आपकी धमनी की दीवार में उभार आता है और अगर एन्यूरिज्म फट जाए तो आपको आंतरिक जानलेवा ब्लीडिंग हो सकती है। तो दोस्तों आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.